हेलो फ्रेंड्स, मैं शालिनी और आज हम तैयार करेंगे Rajasthan की फेमस और ट्रेडिशनल आलू की भरवा बाटी। बहुत ही अच्छी इसकी स्टफिंग होती है जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, उससे पहले यदि आपने मेरे यूट्यूब चैनल shalini jain को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। साथ में नीचे थैंक्स का बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए। तो चलिए देखते हैं इसे किस तरीके से बनाया जाता है।
इसी कप के नाप से मैंने तीन कप गेहूं का आटा ले लिया है। इसमें अब डाल देंगे आधा चम्मच नमक और दो चुटकी बेकिंग सोडा। साथ में डालिए दो बड़ी चम्मच फ्रेश मलाई या फिर फ्रिज की निकली हुई मलाई। ये मैंने फ्रिज की इकट्ठी की हुई मलाई में से मलाई डाली है। दो चम्मच फुल भरकर डाल दिया है, यानी दो बड़े चम्मच। अब इसमें दही डाल देंगे दो बड़े चम्मच। ये बिल्कुल मेरा घर का जमाया हुआ दही है। यदि आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। यहाँ पर मैंने थोड़ी सी अजवाइन डाल दी है, साथ में देसी घी डाल दिया है। तो देसी घी काफ़ी अच्छी मात्रा में डाला जाएगा। यहाँ मैंने लगभग चौथाई कप देसी घी का इस्तेमाल किया है। जिस कप से मैंने आटा लिया था उसी कप से मैंने घी डाला है। अच्छी तरह से सबसे पहले मिक्स कर लेंगे। अच्छी और सॉफ्ट बाटी तैयार हो तो इसके लिए ज़रूरी है हमने आटे में क्या-क्या सामान डाला है, कितनी मात्रा में डाला है और डो किस तरीके से तैयार कर रहे हैं। यदि इन सब बातों का हम ध्यान नहीं रखेंगे तो बाटी हमारी सॉफ्ट नहीं बनेगी। अब देखिए, आटा गूंथने के लिए मैंने यहाँ पर गर्म पानी का इस्तेमाल किया है। पानी की जगह आप केवल दही का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे आपको पानी की एडिंग नहीं करनी है तो थोड़ा सा दही और डाल दीजिए आटा को गूंथने के लिए। तो डो हमारा तैयार हो चुका है। जब भी हम बाटी के लिए डो बनाकर तैयार करते हैं तो उसे थोड़ा हार्ड रखते हैं। हार्ड डो की बाटी काफ़ी बढ़िया बनती है। डो बिल्कुल तैयार हो गया है। अब इसे लगभग आधा घंटा ढक कर के रखना है। तो इसे किसी प्लेट से ढक करके रख देते हैं लगभग आधे घंटे के लिए। जब तक डो रेस्ट हो रहा है तब तक हम स्टफिंग के लिए कुछ मसाला तैयार करेंगे। एक बड़े चम्मच साबुत धनिया और एक बड़े चम्मच सौंफ ले लीजिए, दो साबुत लाल मिर्च, थोड़ी सी काली मिर्च। जितने भी मसाले हैं हमने पैन में डाल दिए हैं। इसी पैन में हम कम आंच पर लगातार चलाते हुए भूनेंगे। जब अच्छी सी खुशबू आने लगेगी और हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा तब इसका मतलब मसाला भुनकर हमारा तैयार हो गया है। तो ये देखिए, कम आंच पर मैं इसे इस तरीके से टॉस कर करके मसाले को भून रही हूँ। काफ़ी अच्छी खुशबू आ गई है, मसाला तैयार है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे। इसे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है भुनने में, बहुत ही कम समय में ये भुन जाता है। अब इस भुने हुए मसाले को पैसल में डाल दीजिए और दरदरा कूट लीजिए। इस तरह करने से मसाला बहुत ही टेस्टी लगता है। जब भी हम कोई स्टफिंग की चीज़ तैयार करते हैं तो मसाले को भूनिए, थोड़ा सा दरदरा कूट कर स्टफिंग में डाल दीजिए। तो स्टफिंग का जो टेस्ट होता है काफ़ी अच्छा हो जाता है। मसाला हमारा कुट चुका है। ये देखिए, इस तरीके से हमें थोड़ा सा दरदरा कर लेना है। अब ले लीजिए मध्यम आकार के चार आलू। आलू इस प्रकार का लें कि आलू का टेस्ट मीठा ना हो। हल्द्वानी, चिकसोना या पहाड़ी आलू का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे थोड़ा सा मैश कर लीजिए।
अब एक कढ़ाई में थोड़ा सा घी डालिए, इसमें डालिए थोड़ा सा जीरा, धनिया पाउडर, लाल मिर्च, हल्दी, सौंफ, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी कसूरी मेथी। भून लेंगे मसाले को। उसके बाद आलू डाल दीजिए, फिर उबली हुई मटर, साथ में स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा ये दरदरा कुटा हुआ मसाला, गरम मसाला और अमचूर पाउडर डाल दीजिए। अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। कुछ देर भूनिए, स्टफिंग तैयार हो जाएगी। जितना भी प्रोसेस है हमें स्लो आंच पर करना है। अब जो डो तैयार किया है, डो को दोबारा से चिकना कर लीजिए और चिकना करने के बाद छोटी-छोटी लोई बनाइए और इस तरीके से बीच में गड्ढा कर लीजिए। जो ये हम गड्ढा बनाकर तैयार कर रहे हैं, इसमें हम थोड़ी सी स्टफिंग डालेंगे। थोड़ा सा जो किनारियां हैं उसे पतला कर लेते हैं क्योंकि इसके ऊपर हम लपेटेंगे। आप चाहें तो पूरा कवर कर लीजिए, नहीं तो ऊपर से थोड़ा सा खुला छोड़ दीजिए। खुला छोड़ने पर थोड़ा अच्छा लगता है। जैसे आप बिना भरवा की बाटी या आलू की भरवा बाटी बना रहे हैं तो पहचान अलग करने के लिए ऊपर से थोड़ा सा इसे खुला छोड़ सकते हैं। ये देखिए, इसी तरीके से हमने अपनी सारी तैयार कर ली हैं। भरने के बाद हमारी बाटी कुछ इस तरीके की दिखेंगी। तो अब इन्हें बेक करते हैं। बेक करने के लिए मैंने गैस तंदूर को पहले ही तेज़ आंच पर गर्म करने के लिए रख दिया था। एक एक कर कर सभी बाटी रख देते हैं और ढक कर रख देंगे और बीच बीच में इसे चेक भी करते रहेंगे। लगभग 10 से 15 मिनट में ये सारी बाटी बनकर तैयार हो जाएंगी। यदि आप ओवन में बनाकर तैयार कर रहे हैं तो पहले 5 मिनट प्री हीट कीजिए, फिर 200 डिग्री सेल्सियस पर लगभग 15 से 20 मिनट के लिए रख दीजिए। यदि आप एयर फ्रायर में बना रहे हैं तो भी इसी तरीके का टेम्परेचर रखिए, मतलब 200 डिग्री सेल्सियस पर लगभग 15 से 20 मिनट। सेम टाइमिंग रहेगा, लेकिन बीच-बीच में चेक ज़रूर करते रहना है। तो यहाँ पर हमारी बाटी सिक कर तैयार हो गई हैं। बीच-बीच में मैं इसे थोड़ा सा चेंज करती रही थी जगह को, तो चारों ओर से काफ़ी अच्छी तरीके से सिकी हैं। बाटी तैयार है। जो जो बाटी सिकती जा रही हैं उन्हें निकालते जाएंगे। आप चाहें तो इसे बिना घी के खा सकते हैं क्योंकि इसमें काफ़ी मात्रा में घी डाला हुआ है, या फिर इसके ऊपर हम घी भी डाल सकते हैं। तो ये जो बाटी होती हैं वो घी में डूबी हुई होती हैं, ये स्टफिंग की बाटी हैं, तो इसलिए आप घी में डुबोने की बजाय आप ऊपर से इस तरीके से घी डालिए। मतलब जब भी आप किसी को खाने के लिए सर्व कर रहे हैं तो गर्मा-गर्म बाटी पर इस तरीके से घी डालिए और सर्व कीजिए। फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी हमारी आलू की स्टफिंग की हुई बाटी तैयार है। Rajasthan की एकदम ट्रेडिशनल बाटी है। इसके साथ churma, दाल और दही होता है। साथ में आप थोड़ी सी आलू की सूखी सब्जी भी बनाकर रख सकते हैं, तो बहुत ही टेस्टी लगती हैं। तो आप एंजॉय ज़रूर कीजिए। I hope आपको ये रेसिपी ज़रूर से पसंद आई होगी। आप एक बार इसे ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा, 100% आपको ये बाटी बहुत ही अच्छी लगेगी।
अब देखिए मैं आपको इसे तोड़ करके दिखाती हूँ कितनी सॉफ्ट है। जब आप इसे हाथों से दबाएंगे तो आसानी से टूट जाती हैं। तो हमें बिल्कुल इसी तरीके की बाटी चाहिए। जो इसका जो आटे का हिस्सा है किनारियों का, यदि आप उसे भी हाथों से दबाएंगे तो काफ़ी अच्छी तरीके से ये चूरा चूरा हो रही है। तो इसका मतलब जो बाटी है काफ़ी बढ़िया बनी है और स्टफिंग भी बहुत अच्छी है। ये सारी चीज़ें ना बनाकर आप इसके साथ केवल हरे धनिए की चटनी भी बना सकते हैं, उसी से खाइए तो ये बहुत ही स्वादिष्ट बनती हैं। तो फ्रेंड्स, आज की आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। यदि रेसिपी पसंद आई तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। इसी तरह नई रेसिपी में फिर मिलेंगे। Thank you, bye bye.